हेलो एवरीवन, हाय नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Good morning, welcome to my YouTube channel. तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो अभी सुबह सुबह का टाइम हो रहा है और आज मेरा एग्ज़ाम है। आज 25 तारीख है, मई 25 है 2022। तो यहाँ पे देखिए, सुबह उठने के बाद मैं थोड़ा सा रात को भी लेट सो सोई थी क्योंकि रात को भी मुझे स्टडी करना था थोड़ा सा, तो इसलिए रात को भी लेट सोई थी और अभी सुबह जल्दी से उठ गई हूँ चार बजे, क्योंकि थोड़ा सा ना याद तो मुझे मतलब याद कर रही थी जितना भी क्वेश्चन सर बोल रहे थे कि डायग्राम वगैरह सब सिलाई का करना है, तो सूत्र जो होता है हम लोग का पॉइंट होता है वो सब याद रखना था, तो उसको मैं याद तो कर ली थी, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत सुबह जल्दी से उठने के बाद सुबह पढ़ाई जो करते हैं हम लोग वो सुबह याद रहता है, बोलते हैं सुबह की पढ़ाई जो भी हम लोग करते हैं, तो इसीलिए मैं आज जल्दी से वो उठ गई थी। और थोड़ा सा ना टेंशन भी लगता है, एग्ज़ाम रहता है तो क्या पढ़ूँ क्या नहीं, हर एक चीज़ मैं यहाँ पे थोड़ा सा देख रही थी। और उसके बाद आज बहुत काम है मुझे, क्योंकि बताऊँगी पहले ब्लॉग में बने रहिए। तो अभी बस यही सब आ, मुझे करना था, ये स्टडी थोड़ा सा, और फिर ब्लॉग वगैरह भी जल्दी जल्दी से मैं नहीं डाल पा रही हूँ इस टाइम। और ये जो ब्लॉग है ना, ये वाला 25 तारीख का है और मैं डालूँगी आज 27 होगा, अपलोड हो जाएगा जिस दिन, उस दिन 27 तारीख होगा, सॉरी ट्वेंटी एट होगा, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन दोनों रेस्ट हो गए थे मेरे। तो यहाँ पे देखिए स्टडी मेरा ख़त्म होने के बाद अभी फिर मुझे घर का जो काम है छोटा मोटा वो ख़त्म कर लेना है और फिर उसके बाद क्या क्या करना है मैं ब्लॉग शेयर करूँगी। तो बस सुबह का टाइम हो गया था, तो यहाँ पे मैं आ, सारा किताब जितना भी स्टडी की थी सारा इधर उधर मेरा रख दूँगी मैं अपना जो है, और सारा पूरा समेट लूँगी अभी ये सारा बिस्तर अभी। और बस।
तो फ्रेंड्स अभी तो मैं उठ चुकी हूँ और अभी मुझे फ़िलहाल बर्तन धोना है। देखिए मैं जाके पहले फ्रेश हो जाती हूँ थोड़ा सा, उसके बाद <clears throat> बर्तन भी मुझे धोना है और उसके बाद घर भी पोछा लगाना है, क्योंकि आज पूरा घर साफ़ करने के लिए दीदी बोल रही थी और मुझे जल्दी से भी निकलना है, आज नौ बजे के आसपास से निकल जाएंगे, तो इसलिए मुझे जल्दी थोड़ा सा काम ख़त्म करना है। और आज का जो मॉर्निंग का वीडियो अपलोड करना है वो मैं अभी कर देती हूँ और ये घर का काम सारा ख़त्म कर देती हूँ और फिर मिलूँगी आप सभी से।
और उसके बाद सबसे पहले मैंने यहाँ पे बर्तन धो दिया था और फिर उसके बाद जितना भी खाली बर्तन था साइज़ करके मैं रख दी थी और पानी मैंने चढ़ा दिया है। और अभी फ़िलहाल यहाँ पे मुझे आलू कट करना है, क्या सब्ज़ी बनाना है क्या नहीं बनाना है, मम्मी से बार बार पूछ रही थी। फिर मम्मी बोली कि आलू की भुजिया बस बना दो, आलू कट करो, उसको फिर बना देना, ऐसे बोली थी। बस आलू ही, क्योंकि इस टाइम पे आलू वैसे तो चालीस चालीस रुपये हो गया है किलो, लेकिन फिर भी अभी हम लोग जब भी सब्ज़ी नहीं रहता है तो उसी तरह उबाल के या चावल पे डाल के उसी तरह उबाल के थोड़ा बहुत जो चोखा बना के खा लेते हैं। तो इसीलिए पापा को बार बार बोलते हैं आलू लेके आ जाइए करके, क्योंकि मैनेज भी उससे हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने कट कर लिया था इसको और थोड़ा थोड़ा करके अभी डालूँगी इस पर क्योंकि मिर्च, प्याज और सरसों ये सब अच्छे से तड़का लग गया था। तो इसी वजह से मैं यहाँ पे पूरा अच्छे से इसको बिना ढके ही पकाऊँगी, क्योंकि ढक दूँगी तो इसका छिलका जो है पूरा मैंने निकाल दिया है छिलके तो ये चिपक जाएगा तो इसी वजह से ही। ये जो कढ़ाई है ना, कढ़ाई पे वैसे तो कुछ चिपकता नहीं है, फिर भी मैं इसको बिना ढके ही पकाऊँगी, टमाटर भी नहीं डालूँगी, नहीं तो हर एक चीज़ में हम लोग टमाटर डालते हैं, आप सभी को पता भी होगा, लेकिन इस पर नहीं डालूँगी। तो मैंने आलू डाल दिया था, थोड़ा सा नमक डाल के उसको पकने के लिए उसी तरह ही बिना ढके छोड़ दी थी। और अब ये यहाँ पे पक चुका था तो यहाँ पे थोड़ा सा मसाला और हल्दी पाउडर यहाँ पे डाल दूँगी। और कुछ भी नहीं डालूँगी, ना धनिया, ना जीरा, कुछ भी नहीं है, सब ख़त्म हो गया है। जीरा बस भूनना है, खड़ा वाला रखा हुआ है, देखते हैं टाइम मिलेगा तो मैं भून लूँगी और पीस लूँगी उसको। बिना मसाले की भी उसी तरह हम लोग जीरा का जो पाउडर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल के खाते हैं तो अच्छा लगता है। तो ये देखिए आलू की जो भुजिया हो या जो भी क्या बोलते हैं हम लोग, आलू भुजिया ही हाँ। तो यहाँ पे ये बन के रेडी हो गया है। इस पे टमाटर नहीं डालूँगी मैं, उसी तरह ही छोड़ दूँगी। जिसको खाना होगा वो बाद में बोलेगा तो वो खुद ही डाल के खा लेगा। तो बस उसके बाद यहाँ पे घर किचन का जो काम था वो तो मेरा ख़त्म हो गया था, क्योंकि पानी में चढ़ाई थी और चावल भी डाल दी थी। तो माड़ भात यहाँ पे ये बन चुका था। दूसरे वाले मैंने गुंडी पे इसको चेंज कर दिया है, क्योंकि वो छोटा वाला गुंडी जो है जिस पे डेगची बोलते हैं हम लोग ना, तो डेगची ही बोलते हैं शायद हिंदी में भी, तो उसी पे बनाए थे। तो ये होता है ना कि छोटे वाले बर्तन पे अगर उसी तरह रख देते हैं तो वो ना फिर भीग भिगोने भिगोया हुआ कपड़ा जिस तरह होता है ना उसी तरह होके पूरा अच्छा भी नहीं लगता, उसका स्वाद, चावल का स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसी तरह दूसरे पे हम लोग चेंज करके थोड़ा सा पानी डाल देते हैं तो वो सही रह जाता है। और बस उसके बाद मैं घर पोछा लगाना था मुझे, क्योंकि मेरी भाभी के पापा, मम्मी और उस उनके भाई सब लोग आने वाले थे ना, तो बहुत ज़्यादा काम था। और एक तो पहले मुझे एग्ज़ाम, मेरा एग्ज़ाम था, नौ बजे हम लोग को निकलना था, लेकिन सब लोग मेरी वजह से लेट हो गया था तो वेट किए थे। यहाँ पे देखिए नहाने के बाद घर पूरा अच्छे से मैंने साफ़ कर दिया था, जितना मेरे से हो पाया उतना मैंने घर पोंछ दिया था। और फिर उसके बाद नहा के अभी रेडी हो रही हूँ और मेरे साथ जितने भी जाते हैं सब लोग ना मेरा वेट कर रहे हैं। नौ बजे से निकले हुए हैं, अभी साढ़े नौ बजने वाला है शायद, और हम लोग अभी जाएँगे पूरा साथ में। मैं ही बोली थी कि नौ बजे निकलेंगे करके, लेकिन मैं ही लेट हो गई आज, क्योंकि घर का ही काम पड़ गया था पूरा।
तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो मैंने बाल बना लिया है, उसके बाद थोड़ा सा क्रीम लगा ली हूँ जो कि लोटस का क्रीम है, और उसके बाद थोड़ा सा परफ्यूम लगा लूँगी और लिप बाम जो है उतना ही। और मैं हमेशा जूड़ा बना के जाती हूँ। कभी कभार जैसे कि बाल मैंने धोया हुआ होगा तो मैं धोई अगर धोई रहूँगी बाल थोड़ा सा गीला रहेगा तो उसी तरह मैं चोटी बना लेती हूँ गूंद के, नहीं तो मैं इसी तरह ही जूड़ा बना के जाती हूँ। मुझे कोई वो नहीं लगता है क्योंकि सिंपल से रहती हूँ तो सिंपल से इधर उधर जाओ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बस उसके बाद यहाँ पे देखिए हम लोग का एग्ज़ाम ख़त्म हो गया था, बहुत देर आके रुके थे हम लोग। पेपर ख़त्म होने के बाद यहाँ पे सब लोग को मतलब दिखा रही थी, सब लोग ना कोई उदास है, कोई थोड़ा सा खुश है, ऐसे होते हैं ना जैसे कि हम लोग का पेपर ख़त्म हो गया तो मेरा सही हुआ है बोल के मैं पूरा खुश हो जाऊँ, या किसी का सही नहीं हुआ है तो वो अपसेट हुआ रहता है, उसी तरह सब लोग थे। लेकिन सब लोग हैप्पी भी थे क्योंकि पाँच क्वेश्चन का आंसर देना था, बड़ी मुश्किल से हम लोग तीन क्वेश्चन का तो आंसर दे पाए। चलिए जितना भी हो पाया हम लोग से उतना किए हैं हम लोग। खुशी भी नहीं हो रहा है या दुख भी नहीं हो रहा है, और ज़्यादातर बोलूँ तो थोड़ा सा दुख ही लग रहा है। मैं सोच रही थी कि कम से कम डेढ़ घंटे में, डेढ़ घंटे में हम लोग कम से कम चार क्वेश्चन का आंसर तो दे ही देंगे, ऐसे सोच रही थी, लेकिन वो नहीं हो पाया। तो यहाँ पे देखिए पाँच भी हो जाता अगर पाँच करना मतलब जल्दी जल्दी हम लोग करते, लेकिन डायग्राम थोड़ा सा बड़ा था तो लेट हो गया। उसके बाद ये सारा मतलब क्लास से आने के बाद इवनिंग का टाइम हो रहा है और मैं बताई थी आप सभी को कि मेरी जो भाभी हैं उनके मम्मी पापा आने वाले हैं बोल के, तो ये सारा खाने वाला तरबूज और फिर उसके बाद कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह जो भी खाने के लिए दिए थे, नमकीन बिस्किट सब यहाँ पे है। तो वही सब यहाँ पे रखा हुआ है, जिसको मन कर रहा है वो तरबूज आके खा रहा है। और यहाँ पे जीजू गए थे बाहर, जो कि एग रोल लेके आए थे, वही मैं अभी यहाँ पे खा रही हूँ। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पे एंड कर रही हूँ। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब, शेयर, लाइक और इंस्टा पे फॉलो कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।